क्या आपका भी Guardian नेट सिक्योर या फिर Guardian टोटल सिक्योरिटी या फिर Guardian इंटरनेट सिक्योरिटी AntiVirus है और आप उस AntiVirus को जैसे इंस्टॉल करने के लिए प्रोसेस करते हैं तो यहाँ पे कुछ इस टाइप का एरर आता है। यहाँ पे आपका लिख के आता है unable to process with installation, installation can not proceed further, please take the following action and try again. यहाँ पे कुछ इस तरह का आपके सामने मैसेज आता है। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, जरूरी नहीं कि आपका Guardian नेट सिक्योर का ही AntiVirus हो, आपका Guardian कंपनी का इंटरनेट सिक्योरिटी भी AntiVirus हो सकता है या फिर Guardian टोटल सिक्योरिटी भी AntiVirus हो सकता है। इन तीनों में से Guardian का कोई भी AntiVirus हो, अगर ये प्रॉब्लम आ रही है यहाँ पे आपके कंप्यूटर लैपटॉप में, तो अगर आप इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन जानना चाहते हैं तो प्लीज़ ये video स्किप मत कीजिएगा। तो यहाँ पे एक बार मैं आपको Guardian नेट सिक्योर का मैं AntiVirus इंस्टॉल कर रहा हूँ, उसको रन करके दिखा देता हूँ। जैसे मैंने इस AntiVirus को रन किया, तुरंत ही मेरे सामने यहाँ पे कुछ इस टाइप का मैसेज आ गया है। आपके सामने भी इसी टाइप का मैसेज आया होगा। यहाँ पे यहाँ पे लिखा होगा your operating system is Windows seven service pack one, please install K B double four seven double four one nine and K B double four nine zero six two eight update also. यहाँ पे कुछ इस तरह का मैसेज आया होगा। इसका मतलब क्या है मैं आपको पहले वो बता देता हूँ। जैसे आप इस AntiVirus को जिसमें इंस्टॉल कर रहे होंगे वो विंडोज सेवन ऑपरेटिंग सिस्टम होगा, वहाँ पे सर्विस पैक वन पड़ा होगा आपका। तो वहाँ पे ये बता रहा है ये दो अपडेट है, इन दो अपडेट को आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल करना है, तभी ये AntiVirus प्रोसीड करेगा। तो यहाँ पे प्रॉब्लम मैंने दिखा दी और बता दिया क्यों ये मैसेज आ रहा है और इसको रिजॉल्व कैसे करना है, इस दोनों अपडेट को डाउनलोड करके इंस्टॉल करना है, वो कैसे करना है वो मैं आगे इस video में बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है, अगर आपके इस video से प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाती तभी आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लेकिन चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन ऑल जरूर कर दीजिएगा और video को लाइक भी कीजिएगा और कमेंट जरूर कीजिएगा, क्योंकि आप लोग की प्रॉब्लम तो रिजॉल्व हो जाती लेकिन आप लोग चैनल भी सब्सक्राइब नहीं करते, ना कमेंट करते ना लाइक करते हैं, जिससे फिर हमें नहीं पता चल पाता कि आप लोग की प्रॉब्लम रिजॉल्व हुई कि नहीं हुई। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। तो यहाँ पे आगे का प्रोसेस जानने से पहले आपको जान लेना है कि आपके कंप्यूटर का जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम पड़ा है विंडोज सेवन का, उसका कौन सा बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम पड़ा है, बत्तीस बिट पड़ा है, चौंसठ बिट पड़ा है, वो कैसे आपको चेक करना है। वो आपको माई कंप्यूटर पे राइट क्लिक करना है, कंप्यूटर यहाँ पे लिखा होगा, इस तरह का आइकन बना होगा आपके डेस्कटॉप पे, उस पर आपको राइट क्लिक करना है। सबसे नीचे प्रॉपर्टीज़ आएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पे सिस्टम टाइप में आपको दिखा मिल जाएगा कि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो कितने बिट का है, बत्तीस बिट का है, चौंसठ बिट का है। इसको ज़रूर आप नोट करके रख लीजिएगा, क्योंकि अगर चौंसठ बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम होगा तो वहाँ पे दूसरा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ेगा जो मैं आगे अभी बताने जा रहा हूँ। और अगर बत्तीस बिट का, जैसे मेरे बत्तीस बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम अभी पड़ा है, तो उसके लिए अलग सॉफ्टवेयर है। तो यहाँ पे आप कंफ्यूज मत होइएगा कि अगर बत्तीस बिट का है तो प्रोसेस उसका अलग होगा, चौंसठ बिट का है उसका प्रोसेस अलग होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है, दोनों का प्रोसेस सेम है।
बस फाइल वहाँ पे डिफरेंट है, बत्तीस बिट में दूसरी फाइल सपोर्ट करती है, चौंसठ बिट में दूसरी फाइल सपोर्ट करती है। तो ये चीज़ आप क्लियर कर लीजिएगा। मेरे बत्तीस बिट ऑपरेटिंग सिस्टम है, मैं क्लियर हूँ। इसके बाद आप कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा सिंपल। अब यहाँ पे आपको टाइप करना है विनरार डाउनलोड। जैसे विनरार डाउनलोड टाइप करके इंटर करेंगे, कुछ इस तरह की ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी, W W W dot win flash rar dot com. इस पर चाहे तो न्यू टैब पे क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, डायरेक्टली उसे पे क्लिक करके ओपन कर सकते हैं। जैसे ही वेबसाइट ओपन होगी, जैसा मेरा यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम बत्तीस बिट का था तो मुझे इस पे क्लिक करना है, इस विनरार को डाउनलोड करना है। पहले आप समझ लीजिए, अगर आपका चौंसठ बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम होगा तो डायरेक्टली डाउनलोड विनरार वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। अगर आपका बत्तीस बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम होगा तो इस पर आपको क्लिक करना है बत्तीस बिट वाले पे। तो मेरा बत्तीस बिट है, अगर आपका चौंसठ होगा तो इस पर क्लिक करिएगा। उसके आगे का प्रोसेस दोनों में सेम है। बत्तीस बिट पे मैंने क्लिक किया, उसके बाद थोड़ा सा ड्रॉप डाउन करिएगा, यहाँ पे डाउनलोड विनरार का ऑप्शन आ जाएगा। फिर थोड़ा वेट कीजिएगा, ये फाइल आपकी डाउनलोड हो रही है विनरार बत्तीस बिट वाली। अब इसको ओपन कर लीजिएगा, फिर यस कर दीजिएगा, फिर इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, इंस्टॉल कर दीजिएगा, फिर ओके डन, इसको क्लोज कर दीजिएगा। अब यहाँ पे विनरार आपका डाउनलोड हो चुका है, क्लियर हो गया ये चीज़। अब यहाँ पे दूसरा आपको क्या करना है, यहाँ पे जो ये video आप देख रहे हैं इसके कमेंट बॉक्स में सबसे ऊपर एक लिंक आपको मिल जाएगा, कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा जो कि सबसे ऊपर आपको दिखेगा। जैसे उस लिंक पे क्लिक करेंगे डायरेक्टली इस पेज पे आप आ जाएंगे। माइक्रोसॉफ्ट अपडेट बत्तीस बिट एंड चौंसठ बिट को इस तरह का आपका मिल जाएगा। दो फाइलें यहाँ पे मिल जाएंगी आपको। यहाँ पे अगर इस पे आप कर्सर ले जाएंगे तो एक बत्तीस बिट की फाइल है, यहाँ पे आपको दिख सकता होगा छोटा छोटा Microsoft at the rate update बत्तीस बिट, और यहाँ पे इस पे लिखा है Microsoft at the rate update चौंसठ बिट। तो आपका जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम होगा, मेरा बत्तीस बिट का है तो मुझे ये फाइल डाउनलोड करनी है। अगर आपका चौंसठ बिट होगा तो ये फाइल डाउनलोड कर लीजिएगा। तो बत्तीस बिट वाली फाइल पर हम डाउनलोड पे क्लिक किया, फिर डाउनलोड एनीवे पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे बत्तीस बिट वाली फाइल हमारी डाउनलोड हो रही माइक्रोसॉफ्ट का अपडेट, जो हमारा ये AntiVirus मांग रहा था कि इन दोनों अपडेट को इंस्टॉल करिए, फिर उसके बाद ये AntiVirus इंस्टॉल होगा। तो ये अपडेट हमारा डाउनलोड हो रहा है। तो यहाँ पे अपडेट हमारा डाउनलोड हो चुका है, इसको शो इन फोल्डर कर लेते हैं। तो यहाँ पे शो इन फोल्डर पे जैसे क्लिक करेंगे, ये अपडेट फाइल हमारी जो डाउनलोड हुई ये आ चुकी है। अब जो ये अपडेट फाइल हमारी डाउनलोड हुई इसको हमें एक्सट्रैक्ट करना है। एक्सट्रैक्ट कैसे करना है, जो हमने अभी विनरार सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया था उसके द्वारा ये एक्सट्रैक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे सिंपल हमें राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद एक्सट्रैक्ट फाइल आएगा, एक्सट्रैक्ट फाइल पे क्लिक करना है, फिर अगेन ओके कर देना, कुछ आपको चेंज नहीं करना है। तो जहाँ पे ये फाइल रही होगी वहीं पे इसका जो है नॉर्मल फाइल के रूप में क्रिएट होके आ जाएगा। अब इसको आपको ओपन करना है, फिर अगेन ओपन करना है। यहाँ पे इसके अंदर दो फाइलें आपको मिल जाएंगी, स्टेप बाय स्टेप एक एक फाइल इंस्टॉल करनी है। अब यहाँ पे आप देखना चाहें तो यहाँ पे इसका नाम देख सकते हैं, जहाँ पे K B double four seven double four one nine, और यहाँ पे क्या मांग रहा था K B double four seven double four one nine, और दूसरा क्या था K B double four nine zero six two eight, K B double four nine zero six two eight, दोनों फाइल सेम है। ऐसे ही आपको चौंसठ बिट में भी सेम फाइल मिल जाएगी, तो कंफ्यूज मत होइएगा। मैं बार बार बता रहा हूँ कि दोनों में अलग अलग फाइल नहीं मिलेगी, बस बत्तीस बिट की फाइल अलग होती, चौंसठ बिट की अलग होती। तो यहाँ पे एक एक फाइल हम इंस्टॉल कर लेते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही इसको रन करेंगे, यस मांगेगा, यस कर दीजिएगा। अब ये पूरा प्रोसेस हमारा कंप्लीट हो जाने दीजिए। उसके बाद जो स्टेप मैं आगे करूँगा वही स्टेप सेम आपको भी फॉलो करना है। मैं video को फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ जब तक अगला ऑप्शन नहीं आ जाता है। अब यहाँ पे एक फाइल हमारी Installation कंप्लीटेड का मैसेज आ चुका है। अब यहाँ पे रिस्टार्ट now अभी नहीं करना है, इसको क्लोज कर देना है आपको। और फिर दूसरी फाइल भी हमें रन कर देना है इसी तरह से, फिर अगेन यस कर देना है। आप चाहें तो रिस्टार्ट करना है तो रिस्टार्ट करने के बाद दोबारा दूसरी फाइल इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन अगर नहीं भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं, एक साथ ही रिस्टार्ट कर दीजिएगा। दोनों फाइल जो है इंस्टॉल होने के बाद लास्ट में रिस्टार्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे ये फाइल भी हमारी इंस्टॉल हो चुकी है, यहाँ पे मैसेज आ चुका है इंस्टॉलिंग कंप्लीटेड का। अब हमें यहाँ पे रिस्टार्ट now कर देना है। दोनों फाइल हमारी इंस्टॉल हो चुकी है। अब यहाँ पे हम पीसी अपना रिस्टार्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे हमारा कंप्यूटर रिस्टार्ट होकर और जितने भी अपडेट हमने किए थे वो कॉन्फ़िगर होकर दोबारा से ऑन हो गया है। अब यहाँ पे हमें अपने कंप्यूटर में, लैपटॉप में, जिसमें भी आप AntiVirus इंस्टॉल करना चाहते थे, जो प्रोसेस अभी आपने किया है इस कंप्यूटर में, उसमें इंटरनेट कनेक्शन फिर से कनेक्ट कर लीजिएगा। जैसे मेरा इंटरनेट कनेक्शन अभी कनेक्ट है। उसके बाद Guardian नेट सिक्योर का जो भी AntiVirus, जो भी वर्जन का आप AntiVirus इस्तेमाल करने वाले थे इंस्टॉल करने के लिए, उस पर आपको डबल क्लिक करके रन कर देना है, फिर अगेन यस कर देना है। और इसके साथ मैं आपको फिर से बताता चलूँ कि Guardian नेट सिक्योर का भी AntiVirus, चाहे आप ये चीज़ ट्राई कर रहे हो या Guardian इंटरनेट सिक्योरिटी का या फिर Guardian टोटल सिक्योरिटी का, इन तीनों में यही सेम स्टेप है। यहाँ पे देख सकते हैं जैसा कि Guardian नेट सिक्योर का AntiVirus मैंने इस्तेमाल कर रहा था अभी इंस्टॉल करने के लिए, तो एरर आ रहा था, तो यहाँ पे अब वो एरर ना आके यहाँ पे आगे का स्टेप आ रहा है। तो आगे का स्टेप हमें इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पे टिक करना है, उसके बाद let's start पे क्लिक कर देना है। जो इसका सेटअप होगा, इसका सेटअप डाउनलोड करेगा, डाउनलोड करने के बाद Installation का प्रोसेस आगे बढ़ जाएगा। तो I hope आपको इस video में क्लियर जानकारी मिल गई होगी और मैंने स्टेप बाय स्टेप बताया है और डिटेल में बताया है आपको कि किस तरीके से अगर आपके Guardian के किसी भी वर्जन में प्रॉब्लम आ रही है ये अपडेट को लेके विंडोज सेवन के ऑपरेटिंग सिस्टम में, फिर चाहे वो बत्तीस बिट हो चाहे चौंसठ बिट हो, इसके अपडेट्स कैसे आपको डाउनलोड करने हैं उसका भी लिंक कमेंट बॉक्स में सबसे ऊपर मैं पिन कर दूंगा, वहाँ मिल जाएगा। और विनरार डाउनलोड करना है उसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा डायरेक्टली, पहले विनरार डाउनलोड कर लीजिएगा, फिर उसके बाद जो है अपडेट फाइल डाउनलोड करने के बाद उसको एक्सट्रैक्ट कर लीजिएगा, स्टेप बाय स्टेप दोनों इंस्टॉल कर लीजिएगा। फिर अगेन रिस्टार्ट करने के बाद सारी चीज़ें अपने आप कॉन्फ़िगर हो जाए दीजिएगा। जब पीसी अपने आप ऑन हो जाए कॉन्फ़िगर होने के बाद तभी आप AntiVirus जो है इंस्टॉल करें। फिर जैसा मैंने AntiVirus इंस्टॉल किया, फिर यहाँ पे कोई एरर नहीं आया है, कोई एरर देखने को नहीं मिला है। तो अगर आपकी भी प्रॉब्लम रिजॉल्व हो गई है इस video से तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पे ऑल जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें आपका एक भी रुपया नहीं लगने वाला है। लेकिन अगर आप ये सपोर्ट करते हैं हमें तो हम आगे भी मोटिवेट होते रहेंगे इससे, क्योंकि हमें भी लगता है आप लोगों तक जानकारी हम पहुँचा रहे हैं तो आप लोग को वो चीज़ प्रॉब्लम रिजॉल्व हो रही है। अभी तो हम video भी आगे बनाएंगे जिससे आप घर बैठे अपनी प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर पाएँ, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक करिए, कमेंट करिए, और अगर किसी को सेम प्रॉब्लम देखने को मिल रही है तो video को उसको भी शेयर कीजिएगा जिससे वो पर्सन भी ये प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर पाए ये video देखकर। तो उम्मीद करते हैं आपको ये video पसंद आई होगी। तो मिलते हैं अगली video में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।